बॉलीवुड में salman khan की जितनी भी बात करें वो कम हो। salman khan फिल्म दबंग 3 को लेकर फुल फॉर्म में है। जी हाँ, सीजीआई के माध्यम से सलमान इस फिल्म में अपने यंग हैंडसम लुक में नजर आएंगे। दबंग 3 में दबंग वाले लुक में नजर आएंगे। कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजी के माध्यम से salman khan को फिल्म दबंग 3 में सोनाक्षी के उस पति के रूप में दिखाया जाएगा जो कभी दबंग फिल्म में चुलबुल पांडे के रूप में एंट्री कर चुके थे, जिस दबंग की दबंगगिरी को खूब पसंद किया गया था। और इसी बीच सेरोगेसी के माध्यम से करण जौहर, एकता कपूर जैसे बड़े सेलिब्रिटीज की तरह ही salman khan ने पापा बनने को लेकर मन को बना ही लिया है और मनाने के बाद मन को उन्होंने स्वीकार लिया है कि 54 साल अब उम्र उनकी है सिर्फ और सिर्फ अपने घर परिवार को खुश रखने की, उन्हें बारिश देने की। तब salman khan की बारिश की बात हो रही तो भला उनकी मां सलमा खुश कैसे ना हो। जी हाँ, बहुत ही ज्यादा खुश है सलमा अपने बेटे के इस फैसले पर। आज हम आपको बताएंगे सलमा के बारे में, क्या कहना है उनका अपने बेटे के पापा बनने को लेकर। नमस्कार, देख रहे हैं आप next9news। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का स्टार लाइफ हमारे स्पेशल प्रोग्राम में। जी हाँ दोस्तों, आज इस प्रोग्राम स्टार लाइफ में हम आपको रूबरू कराएंगे salman khan की मां सलमा के सपनों से। उन्होंने सपने तो काफी समय पहले ही देख लिए थे कि सलमान पापा जरूर बनेंगे। काफी ज्यादा प्रेशराइज salman khan को सालों से किया गया है कि वो अब पापा बने, क्योंकि सलमा चाहती है दादी बनना, अपने पोते को खिलाना गोद में लेकर। इसका खुलासा उन्होंने farah khan की दावत नाम के एक टॉक शो में भी किया था, जब सलमान खुद भी पहुंचे थे। तब सलमान 40s की उम्र में थे और salman khan की मां ने तभी कह दिया था उनसे कि वो चाहती है उनके बेटे शादी रचाएं, वो चाहती है उनके बेटे पापा बने। ऐसे में आइए सुनते हैं सलमा के उस स्टेटमेंट को, जानते हैं क्या कहना है सलमा का।
जी हाँ, अपने बेटे को लेकर salma khan ने एक सवाल का जवाब दिया था farah khan के दावत के उस खास एपिसोड में कि क्या अब उन्हें लगता है उनके बेटे की शादी की उम्र है। तो सलमा ने अपने ही बेटे सलमान का मजाक उड़ाकर साल 1900 किसी भी साल 1990 या फिर साल 1999 नहीं बल्कि 2010 के वक्त ये कह दिया था कि अब उनके बेटे की शादी की उम्र नहीं रही, उनके बेटे ही नालायक हैं, यानी कि लड़कियां समझदार हैं, उन्हें लड़कियां नहीं मिल रही, इसका मतलब ये नहीं कि लड़कियां काबिले तारीफ नहीं।
बल्कि अब उनके बेटे की उम्र शादी की जा चुकी है, लेकिन हाँ, पिता बनने की उनकी उम्र आ चुकी है। salman khan की मां सलमा ने ये जिद की और उन्होंने बताया कि वो काफ़ी समय से कर रहे हैं इंतज़ार सलमान को पापा बनते देखने के लिए, अपने पोते को, अपनी पोती को गोद में खिलाते देखने के लिए। और salman khan की मां सलमा के इसी बात को सुनने के बाद सलमान का रिएक्शन बेहद अनोखा था। सलमान शर्मा गए थे, सलमान शॉक्ड रह गए थे। माँ के मजाकिया लहजे को सलमान अच्छी तरह से समझते थे, क्योंकि salman khan को पता है उनकी माँ अब उनके बेटे के अकेलेपन को नहीं देख पाती और उनके तन्हाई में उनके बच्चे को उनके साथ देखकर ही उनकी खुशियों की उम्मीद करती है। तन्हाई जिंदगी में अब खत्म हो जाएगी अगर उनके बच्चे आ जाएंगे सेरोगेसी के माध्यम से, तो सलमा चैन की सांसें ले पाएंगी, यही उनकी उम्मीदें हैं।
वेल दोस्तों, salman khan की मां सलमा यानी कि सुशीला की बात तो आपने सुनी। जी हाँ, salman khan की मां सलमा ने सालों पहले साल 2010 के तकरीबन ही इस बात का खुलासा किया था कि वो चाहती है कि सलमान अब पापा बन जाए, भले उन्हें अब उनके घर में बहू देखने की सपनों को पूरा करने में वक्त लग गया, लेकिन बहू बनते हुए भले उनके घर पर एक salman khan की लेडी लव कदम ना रखी हो, लेकिन उनकी जिंदगी में एक प्यारे से नन्हे मुन्ने बच्चे की आने की अगर खुशी मिल जाए तो उस बच्चे को गोद में लेकर सलमा अपनी सारी उम्र की खुशियां उन पर लुटाना चाहेंगी। उनकी इस जिद को सालों बाद ही सही, लेकिन salman khan ने पूरा करने को लेकर फैसला ले ही लिया है, यानी कि सेरोगेसी के माध्यम से उनका पिता बनने का फैसला salman khan की मां सलमा का ही फैसला था। उनकी वो पुरानी अधूरी ख्वाहिश थी जिसे उनके बेटे पूरा करने के लिए अब तैयार हो गए हैं। वाकई में परिवार की खुशियां कितनी ज्यादा मायने रखती है salman khan के लिए, करती है ये सारी बातें इशारा salman khan के इस डिसीजन के बाद उनके इस दिल में सलमा की जगह सबसे अहम है, यही बातें इशारा करती है salman khan के फैसले सामने आने के बाद। हम तो यही उम्मीद करेंगे कि salman khan इसी तरह अपनी मां सलमा की जिद को पूरी कर, इस जिद को भी पूरी कर दे कि उनके करोड़ों चाहने वाले उन्हें अब अपनी मिसेस के साथ देखना चाहते हैं, जिसकी उम्मीदें तकरीबन 20 साल से कायम हैं और बरकरार है लोगों की मोहब्बतें सलमान के लिए। फिलहाल हम यहीं पर लेते हैं आपसे इजाजत, लौटेंगे जल्द ऐसे ही कुछ नई, पुरानी और अनदेखी दिलचस्प खबरों से आपको रूबरू कराने के लिए। देखते रहें next9news और हर खबर के साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।